नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 10 Kshitij का पाठ बालगोबिन भगत, जिनके लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी जी हैं, इसका मैं MCQ पढ़ाने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं Class 9, Class 10, Kritika, Kshitij, Sparsh, Sanchayan, इसका सारा MCQ बना चुकी हूँ। फुल एक्सप्लेनेशन, समरी और क्वेश्चन आंसर भी बनाई हूँ और हिंदी व्याकरण बहुत ही आसान रूप में मैं पढ़ा चुकी हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी हम लोग बालगोबिन भगत इसका MCQ बनाएंगे एग्जाम के लिए। इस बार आप लोग को एग्जाम में MCQ भी पूछे जाएंगे। तो इसमें बच्चों कुछ अर्थग्रहण एवं बोधात्मक प्रश्न है, उसके तहत आप लोगों का MCQ इसमें पूछा जाएगा। तो अगर आप इसको पढ़ लेंगे तो आपको और आसान हो जाएगा। ऐसे तो आप अगर नहीं भी पढ़ेंगे तो आप इसका MCQ आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप पढ़ लेंगे तो इससे क्या होगा, आपको बालगोबिन भगत का चैप्टर में से थोड़ा थोड़ा पैराग्राफ इसमें दिया गया है ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं हो समझने में। तो इसमें देख सकते हैं कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो इसमें आप देखिए क्या दिया है। इसमें दिया है कि बालगोबिन भगत मझौले कद के गोरे चिट्ठे आदमी थे, ये आपको मालूम है। अब इसके तहत देखिए कि आपको कितना आसान हो जाएगा। 60 से ऊपर के ही होंगे। अब कितने वर्ष के हुए थे ये भी पूछा जाएगा तो आप समझ जाएंगे कि 60 वर्ष के थे। बाल पक गए थे, लंबी दाढ़ी या जटाजूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफ़ेद बालों से ही जगमग किए रहता था। कपड़े बिल्कुल कम पहनते, कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर में कबीर पंथियों की सी कनफटी टोपी। जब जाड़ा आता एक काली कमली ऊपर से ओढ़ ओढ़े रहते। मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामनंदी चंदन, जो नाक के एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू होता। गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडोल माला बांधे रहते। ऊपर की तस्वीर से यह नहीं माना जाए कि बालगोबिन भगत साधु थे, नहीं, बिल्कुल गृहस्थ थे। उनकी गृहिणी की तो मुझे याद नहीं, उनके बेटे और पुतोहू को तो मैंने देखा था। थोड़ी खेती बाड़ी भी थे, एक अच्छा साफ सुथरा मकान भी था। तो अब इतना आप जान गए बालगोबिन भगत किस तरह के थे, कैसे थे, लंगोटी पहनते थे, काली कमली ओढ़ते थे, वे गृहस्थ थे। तो ये सब बात कौन बोल रहे हैं? ये सब बात जो है लेखक बोल रहे हैं, क्योंकि लेखक वहाँ देखे थे तो लेखक इस पाठ में बालगोबिन भगत के ऊपर एक स्टोरी लिख दिए कि किस तरह के बालगोबिन भगत थे। तो अब इसमें से आपको प्रश्न उत्तर चुनना है। पहला प्रश्न है, बालगोबिन भगत का कद कैसा था? क छोटा, ख बहुत लंबा, ग मझौले कद, घ बहुत ठिगना। तो बालगोबिन भगत का कद कैसा था, मतलब लंबाई कैसा था उनका? तो इसका सही उत्तर है ग मंझोले कद के थे। मंझोले कद किसको कहा जाता है? न अधिक लंबे न अधिक छोटे, बीच वाले जो मीडियम जिसकी ऊंचाई होती है उसको लोग मझौले कद कहा जाता है। तो क्या प्रश्न पूछा जा रहा है कि बालगोबिन भगत का कद कैसा था, मतलब उनकी लंबाई कैसी थी? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे ग मंझोले कद। अब देखिए इसमें उत्तर भी दिया है कि बालगोबिन भगत मझौले कद के आदमी थे। दूसरा प्रश्न है, बालगोबिन भगत क्या पहनते थे? क अचकन, ख लंगोटी एवं कबीरपंथी टोपी, ग कुर्ता पजामा, घ वे नंग नंग धरंग रहते थे। तो बालगोबिन भगत क्या पहनते थे? इसका सही उत्तर है ख लंगोटी एवं कबीरपंथी टोपी पहनते थे। तो अब आपको ऐसा पता चलता होगा कि आप जो इस पैराग्राफ को पढ़े हैं तो हर चीज़ आप इस पैराग्राफ में से ही पूछा गया है, अलग से कुछ भी नहीं पूछा गया है। तो इसलिए आपको ये बता रही हूँ कि पैराग्राफ पढ़ना कितना ज़रूरी होता है। अब देखिए तीसरा प्रश्न है, वे मस्तक पर कैसा टीका लगाते थे? क भस्म का टीका, ख हल्दी का टीका, ग कृष्ण नामी टीका, घ राम नामी चंदन का टीका। तो वे मस्तक पर कैसा टीका लगाते थे? इसका सही उत्तर है घ राम नामी चंदन का टीका लगाते थे। चौथा प्रश्न है, वे गले में कैसी माला पहनते थे? क चंदन से बनी हुई, ख मोतियों से बनी हुई, ग तुलसी की जड़ों से बनी हुई, घ 108 मनकों की माला। तो वे गले में कैसी माला पहनते थे? इसका सही उत्तर है ग तुलसी की जड़ों से बनी हुई माला। अब देखिए पांचवा प्रश्न क्या है, बालगोबिन भगत की जीविका का क्या साधन था? क वे भीख मांगते थे, ख वे मंदिर से जो मिलता था उसे खा लेते थे, ग वे खेती बाड़ी करके अपना निर्वाह करते थे, घ वे व्यापार करते थे। तो बालगोबिन भगत की जीविका का क्या साधन था? तो इसका सही उत्तर है ग वे खेती बाड़ी करके अपना निर्वाह करते थे, यानी जीवन यापन करते थे, खेती बाड़ी से ही उनका परिवार चलता था। अब देखिए पांचवा प्रश्न तो यह है, अब आगे का फिर पैराग्राफ आ गया है कि बालगोबिन भगत साधु थे। साधु की सब परिभाषाओं में खरे उतरने वाले, कबीर को साहेब मानते थे, उन्हीं के गीतों को गाते, उन्हीं के आदर्शों पर चलते, कभी झूठ नहीं बोलते, खरा व्यवहार रखते, किसी से भी दो टुक बात करने में संकोच नहीं करते, न किसी से खामखा झगड़ा मोल लेते, किसी की चीज नहीं छूते, न बिना पूछे व्यवहार में लाते। इस नियम को कभी-कभी इतनी बारीकी से ले जाते कि लोगों को कौतूहल होता। कभी वह दूसरे के खेत में शौच के लिए भी नहीं बैठते। वह गृहस्थ थे, लेकिन उनकी सब चीज साहेब की थी।
जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर पहले उसे साहेब के दरबार में ले जाते, जो उनके घर में चार कोस दूर पर था। एक कबीरपंथी मठ से मतलब वह दरबार में भेंट रूप में रख लिया जाकर प्रसाद रूप में जो उन्हें मिलता था उसे घर लाते और उसी से गुजारा करते थे। तो ये मैं स्पीड में आपको पढ़कर सुना दी हूँ, क्योंकि मैं अगर आप बालगोबिन भगत चैप्टर पढ़ना चाहते हैं तो मैं लाइन बाय लाइन बहुत ही अच्छा से एक्सप्लेन की हूँ, तो आप जाकर मेरे वीडियो को देख सकते हैं। बालगोबिन भगत बहुत ही अच्छा उसमें समझाया हुआ है, तो आपको एमसीक्यू पढ़ने का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक एक चीज़ उसमें बहुत ही अच्छा से समझाया हुआ है। लेकिन फ़िलहाल अगर आप एमसीक्यू की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि एग्ज़ाम पास है, तो आप इसको अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। प्रश्न फिर से शुरू हो गया है। प्रश्न संख्या वन है, बालगोबिन भगत किन परिभाषाओं पर खरे उतरने वाले थे? क एक कृष्ण की, ख एक गृहस्थ की, ग एक साधु की, घ एक मानव की। तो बालगोबिन भगत किन परिभाषाओं पर खरे उतरने वाले थे? इसका सही उत्तर है एक साधु। मतलब एक साधु की परिभाषा जो होती है उस परिभाषा पर खरे उतरने वाले थे, यानी साधु के अंदर जो लक्षण होता है, जो गुण होता है, वे सारे गुण बालगोबिन भगत के अंदर कूट कूट कर भरा हुआ था। दूसरा प्रश्न है, बालगोबिन भगत की श्रद्धा किन पर थी? क श्री राम पर, ख गुरु नानक पर, ग तुलसीदास जी पर, घ कबीर पर। तो आप तो पहले पढ़े होंगे कि कबीर को अपना साहेब मानते थे, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि बालगोबिन भगत की श्रद्धा किन पर थी। इसका सही उत्तर है घ कबीर पर थी, यानी उनकी श्रद्धा कबीर पर थी। अब तीसरा प्रश्न है, बालगोबिन भगत का व्यवहार कैसा था? क वे दो टूक बात कहते थे, ख वे झूठ नहीं बोलते थे और सबसे खराब व्यवहार करते थे, ग वे खामखा किसी से झगड़ा मोल नहीं लेते थे, घ उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। तो बालगोबिन भगत का व्यवहार कैसा था? तो इसमें देखिए क ख ग तीनों में जो बात कही गई है वे सारे परिभाषाओं तीनों में सही उतरते थे, यानी वे दो दो टुक बात कहते थे, किसी से हिचकते नहीं थे, वे झूठ नहीं बोलते थे और सबसे खराब व्यवहार करते थे, यानी जो भी उनको बात कहना है मुंह पर ही कह देते थे, सामने में कहते थे। ऐसा नहीं कि मुंह के पास जो है सामने बहुत अच्छा से बात कर लिया, पीछे किसी का निंदा किया, ऐसी बात उनमें नहीं थी। वे जो भी बोलते थे सच सच सामने बोल देते थे। गौ का है वे खामखा किसी से झगड़ा मोल नहीं लेते थे, यानी सबसे प्रेम भाव से रहते थे। तो क ख ग सभी कथन सत्य है। अब देखिए चौथा प्रश्न क्या है। चौथा प्रश्न है, ये तो तीसरा प्रश्न हो गया। हाँ, और आगे फिर से दिया गया है पैराग्राफ। चौथा प्रश्न है, खेत में पैदा हुए अनाज को वे पहले कहाँ ले जाते थे? क अपने घर में, ख कबीरपंथी मठ में, ग मंडी में, घ खलिहान में। तो खेत में जो पैदा होता था अन्न वे सबसे पहले कहाँ ले जाते थे? इसका सही उत्तर है ख कबीरपंथी मठ में, यानी जहाँ से वे ज्ञान लिए थे, जहाँ कबीर का एक आश्रम था, तो सबसे पहले जो अनाज होता है वो वहाँ पर जमा करते थे और वहाँ से प्रसाद के रूप में जो मिलता है उससे ही वे घर चलाते थे। पांचवा प्रश्न है, साधु शब्द का उचित विलोम लिखिए। तो साधु का विलोम मतलब अपोजिट कह रहा है लिखने के लिए, तो साधु का क्या होगा? असाधु होगा। दूसरा पैराग्राफ आ गया, बालगोबिन भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस समय देखा गया जिस दिन उनका बेटा मरा। इकलौता बेटा था वह, कुछ सुस्त और बोदा सा था, किंतु इसी कारण बालगोबिन भगत उसे और भी मानते थे। उनकी समझ में ऐसे आदमियों पर ही ज्यादा नजर रखनी चाहिए या प्यार करना चाहिए, क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के ज्यादा हकदार होते हैं। बड़ी साध से उनकी शादी कराई थी, पतोहू बड़ी ही सुशील मिली थी। घर की पूरी प्रबंधिका बनकर भगत को बहुत कुछ दुनियादारी से निवृत्त कर दिया था उसने। उनका बेटा बीमार है, इसकी खबर रखने की लोगों को कहाँ फुर्सत, किंतु मौत तो अपनी ओर सबका ध्यान खींचकर ही रहती है। हमने सुना बालगोबिन भगत का बेटा मर गया, यानी लेखक कह रहे हैं। कौतूहल बस उनके घर गया, देखकर दंग रह गया। बेटे को आंगन में एक चटाई पर लिटाकर एक सफेद कपड़े से ढक कर रखा है। वह कुछ फूल तो हमेशा ही रोपते थे, उन फूलों में कुछ तोड़कर उस पर बिखरा दिए हैं, फूल और तुलसी दल भी। सिराहने पर एक चिराग जला रखा है और उसके सामने जमीन पर ही आसन जमाए गीत गाए चले जा रहे हैं। वही पुराना स्वर, वही पुरानी तल्लीनता। घर में पतोहू रो रही है, जिसे गांव की स्त्रियां चुप कराने की कोशिश कर रही है, किंतु बाल गोविंद भगत गाए जा रहे हैं। हाँ, गाते गाते कभी कभी पतोहू के नजदीक भी जाते और उसे रोने के बदले उत्सव मनाने को कहते। आत्मा परमात्मा के पास चली गई, विरहिणी अपने प्रेमी से जा मिली, भला इससे बढ़कर आनंद की कौन सी बात हो सकती है। मैं कभी कभी सोचता यह पागल तो नहीं हो गए हैं, किंतु नहीं, वह जो कुछ कर रहे थे उनका विश्वास बोल रहा था, वह चरम विश्वास जो हमेशा ही मृत्यु पर विजय होता आया है। तो देखिए इसके तहत अब एमसीक्यू कितने बन रहे हैं। पहला प्रश्न है, बालगोबिन भगत की साधना का चरमोत्कर्ष कब देखा गया? इसका सही उत्तर है घ, जब उनके पुत्र की मृत्यु हो गई थी। दूसरा प्रश्न है, बालगोबिन भगत अपने पुत्र को अधिक क्यों मानते थे? इसका सही उत्तर है क्योंकि उसको प्यार मोहब्बत की ज्यादा आवश्यकता थी, ख है क्योंकि वह बोदा व सुस्त था, ग वह बहुत शक्तिशाली था। तो इसमें क और ख सही होगा, घ उत्तर सही है। तीसरा प्रश्न है, भगत को दुनियादारी से निवृत्त किसने किया था? इसका सही उत्तर है उसकी बहू ने। यानी जब उनके बेटे की शादी हुई तो उनकी बहू बहुत ही अच्छी आई, सुशील आई, तो वह घर का सारा काम कार्य जो भी होता है, घर का सारा जवाबदेही वह उठा ली थी। चौथा प्रश्न है, बेटे के मरने पर बालगोबिन भगत क्या कर रहे थे? इसका उत्तर है वे गीत गा रहे थे और वे अपनी पुत्र वधू को समझा रहे थे। तो क और ख उत्तर सही है। पांचवा है, तल्लीनता शब्द में मूल शब्द उपसर्ग और प्रत्यय अलग करने पर सही विकल्प क्या होगा? इसका सही उत्तर है ख, तत् प्लस लीन प्लस ता, तो क्या क्या बन जाएगा? तल्लीनता बन जाएगा। अब छठा प्रश्न देखिए क्या है, बालगोबिन भगत अपने साहेब के प्रति श्रद्धा दर्शाते थे। पांचवा प्रश्न है, छठा प्रश्न इधर आ गया है। हाँ, रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ख, सन 1902 ईस्वी में। दूसरा प्रश्न है, बेनीपुरी जी ने निम्नलिखित में से किस पत्र पत्रिका का संपादन नहीं किया? इसका उत्तर है ग, सरस्वती पत्रिका का। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं बेनीपुरी जी की नहीं है? तो इसमें देखिए क जो है गोदान एवं रंगभूमि, यह बेनीपुरी जी की रचना नहीं है। चौथा प्रश्न है, लेखक का सिर किस गर्व से ऊंचा रहता था? क वे ब्राह्मण जाति के थे। पांचवा, बालगोबिन भगत किसे साहेब मानते थे? इसका सही उत्तर है घ, कबीरदास जी को। छठा प्रश्न है, बालगोबिन भगत अपने साहेब के प्रति श्रद्धा दर्शाते थे किस कारण से? तो इसमें क ख ग में जो सारी बातें हैं तो उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। सातवां प्रश्न है, बालगोबिन भगत सब चीजों को किसकी संपत्ति मानते थे? इसका सही उत्तर है क, साहेब की। आठ नंबर प्रश्न देखिए, बालगोबिन भगत की आजीविका का क्या साधन था? तो इसका उत्तर है कृषि, मतलब खेती, उनका खेती से ही वे घर परिवार चलाते थे, तो ग उत्तर सही होगा। नाइन नंबर प्रश्न है, भगत जी के गीतों की क्या विशेषता थी? क, भगत जी के गीतों में ईश्वर के प्रति आस्था तथा प्रेम था। ख, गीतों के बोल भगत जी की जिह्वा का स्पर्श पाकर जीवंत हो उठते थे। और ग का है, उनके गीतों में अज्ञानी तथा भटके हुए लोगों को राह पर लाने की टेर होती थी। तो उपर्युक्त सारे कथन सत्य हैं। यानी भगत जी के गीतों की क्या विशेषता थी? तो क ख ग में जो भी बातें कही गई है वे सारी बातें भगत जी के गीतों की विशेषता थी। दस नंबर प्रश्न है, भगत जी का कौन सा गीत लोगों को चौंकाता है?
तो इसका उत्तर है ग, गोदी में पियवा चमक उठे सखिया। ग्यारह नंबर प्रश्न है, लेखक ने भगत जी के गायन का चरमोत्कर्ष कब देखा? इसका सही उत्तर है ख, जब भगत के पुत्र की मृत्यु हुई। बारह नंबर प्रश्न है, भगत अपने पुत्र का अधिक ध्यान क्यों रखते थे? इसका सही उत्तर है घ, वह मानसिक रूप से कमजोर था, उसे देखभाल की ज्यादा जरूरत थी। और तेरह नंबर प्रश्न देखिए है इधर, भगत जी ने अपने पुत्र की मृत्यु पर पुत्र वधू से रोने के स्थान पर उत्सव मनाने के लिए क्यों कहा? इसका सही उत्तर है क, आत्मा और परमात्मा का मेल हो गया है। यानी उनका कहना था कि जब मृत्यु हो जाती है मनुष्य की तो उसकी आत्मा जो है परमात्मा में मिल जाती है। ख का है आत्मा परमात्मा का मेल खुशी की बात है, दुख की बात नहीं है। उनका कहना था कि जब किसी की मृत्यु होती है तो दुख नहीं मनाना चाहिए क्योंकि आत्मा परमात्मा से मिल जाती है। और ग का है बिरहनी को उसका प्रिय मिल गया, यानी कोई जो बिरहनी होती है, बिरहनी किसको कहा जाता है? प्रेमी अपने प्रिय से मिल जाता है। तो ये सब बात उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। यानी भगत जी ने अपने पुत्र की मृत्यु पर पुत्र वधू से रोने के स्थान पर उत्सव मनाने के लिए इसलिए कहा क्योंकि क ख ग में जो बातें कही गई है वे सारे के सारे सत्य हैं। और चौदह नंबर प्रश्न है, Balgobin Bhagat ने लीक से हटकर सबसे बड़ा क्या कार्य किया था? इसका सही उत्तर है क, पुत्र वधू से अपने बेटे की चिता को मुखाग्नि दिलवाई थी। और पंद्रह नंबर प्रश्न है, भगत जी द्वारा अपनी पुत्र वधू से बेटे की चिता को मुखाग्नि दिलवाना क्या सिद्ध करता है? तो इसमें देखिए क ख ग में जो बातें हैं ये सारे के सारे सही हैं। यानी वे रूढ़ियों को तोड़ना चाहते थे क्योंकि अभी भी प्रथा है, ऐसी प्रथा है कि घर में अगर कोई गुजर जाते हैं तो औरतें उसको अग्नि नहीं देती है, मुखाग्नि नहीं देते है, जेंट्स ही देते हैं, मतलब मर्द लोग देते हैं। लेकिन Balgobin Bhagat अपने पतहू से ही आग दिलवाई है, यानी रूढ़िवादी प्रथा को वे तोड़े हैं। ख, वे स्त्री पुरुष की समानता पर बल देते हैं। उनका कहना है कि स्त्री और पुरुष में भेद क्या है, सब तो ईश्वर के संतान है, तो फिर सबका हक होना चाहिए। और ग में है कि वे कबीर के आदर्शों के सच्चे वाहक थे, यानी कबीरदास जी इन दकियानूसी विचारों को नहीं मानते हैं, तो वे सारे विचारों को Balgobin Bhagat मानते थे। तो उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। सोलह नंबर प्रश्न है, भगत जी प्रतिवर्ष गंगा स्नान के लिए क्यों जाते थे? इसका सही उत्तर है क, संत समागम के लिए, यानी वहां पर संत लोग इकट्ठे होते थे तो उनसे वे मिलते थे। सत्रह नंबर प्रश्न है, जीवन की अंतिम साँझ में लेखक को भगत का गीत कैसा लगा? इसका सही उत्तर है क, जैसे वीणा का तार टूट गया हो। तो सत्रह नंबर प्रश्न है। अठारह नंबर प्रश्न इधर आ गया। अठारह नंबर प्रश्न है, Balgobin Bhagat किस कारण से साधु कहलाते थे?
तो इसमें है क ख ग में जो बातें हैं वही सही है, यानी आचरणगत शुद्धता के कारण, यानी उनकी आचरण जो था, उनका जो आचरण था वह शुद्ध था, निर्मल था। और ख सच्चा साधक होने के कारण, और ग निर्मोही एवं संयमी होने के कारण। तो उनके अंदर ये सब गुण था, वे संयमी थे, कोई चीज़ से मोह लालच नहीं रखते थे। तो साधु के जो लक्षण होते थे तो होता है वह बालगोबिन भगत में सब दिखाई देता है। और उन्नीस नंबर प्रश्न है, कबीर में बालगोबिन भगत की श्रद्धा का कारण था। उपर्युक्त सभी कथन सत्य है, यानी कबीर निर्भीक संत थे, उन्हें कोई चीज का डर नहीं था। कबीर पाखंड के विरोधी थे, यानी रूढ़िवादिता के विरोधी थे, और कबीर छुआछूत जाति प्रथा आदि को नहीं मानते थे। तो उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। तो क्वेश्चन आपको क्या पूछा जाएगा कि कबीर में बालगोबिन भगत की श्रद्धा का क्या कारण था? तो इन सब बातों का क ख ग में जो दिया गया है सारे बात उसमें सही दिखते हैं। बीस नंबर प्रश्न, गांव का सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश आषाढ़ चढ़ते ही उल्लास में क्यों भर जाता था? तो उपर्युक्त सभी कथन सत्य है, यानी क आषाढ़ वर्षा का महीना होता है, ख ज्येष्ठ के महीने की तपिश से लोगों को छुटकारा मिल जाता है, ग धा, लोग धान की रोपाई शुरू कर देते हैं। तो यानी उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। और इक्कीस नंबर प्रश्न है, एक सच्चे साधु की पहचान कैसे होती है? तो इसका सही उत्तर है क उनके विचारों से, यानी उनका विचार व्यवहार कैसा है उससे परख साधु की की जाती है। तो इक्कीस तक बच्चों इसमें MCQ हैं, तो एक एक करके आप याद कर लीजिएगा। और देखिए इधर इक्कीस तक का आंसर भी दिया गया है, मैं सारे आंसर में सही टिक कर दी हूँ, क्योंकि आप एक एक आंसर अगर देखते तो आपको दिक्कत हो जाती, तो मैं सारे में टिक कर दी हूँ, इसलिए आपको आसान हो जाएगा। और अगर आप देखना भी चाहे तो आप देख सकते हैं। और इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स जरूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।